Hello friends, welcome to engineers study channel. आज हम बात करेंगे step in formation of bricks के बारे में। जो ईंट होती है हमारी कैसे बनती है, इनके स्टेप क्या क्या हैं, सबके बारे में बारी बारी से बात करेंगे। पहला स्टेप है हमारा सिलेक्शन ऑफ साइट्स। जो ईंट के लिए साइट का सिलेक्शन करते हैं उनके बारे में तो आइए देखते हैं इसमें क्या है। ईंटों के लिए उपयुक्त प्रकार की मिट्टी पर्याप्त मात्रा में भूमि तल पर ही उपलब्ध होनी चाहिए। जो ईंटों के लिए उपयुक्त प्रकार की जो मिट्टी है वह पर्याप्त मात्रा में होनी चाहिए और भूमि तल पर ही उपलब्ध होनी चाहिए। और ईंटों में ईंटों से कंकड़ छान कर निकाल देने चाहिए, क्योंकि अगर इसमें कंकड़ और पत्थर उपस्थित होंगे तो ईंटों की जो शेप होगी वह समतल नहीं मिलेगी, हमें ऊबड़ खाबड़ मिलेगी कुछ। और ईंट में सल्फेट, नाइट्रेट और ऑर्गेनिक कंपोनेंट नहीं होने चाहिए। ऑर्गेनिक कंपोनेंट का मतलब होता है घास फूस और छोटे छोटे पेड़ पौधे। अगर ये सब उपस्थित रहेंगे तो जब ईंट हमारी पकने के लिए जाती है, भट्ठों में जाती है, तो जो घास फूस होते हैं हमारे, इन सब से ईंट में हमारी छेद छेद बन जाते हैं, छिद्र आ जाते हैं और जिससे ईंट की जो स्ट्रेंथ होती है वह प्रभावित होती है। इसलिए ये सब नहीं होने चाहिए हमारी ईंट में। और जो ईंट का जो साइट होता है वह ऊंचाई पर होना चाहिए, ताकि उसमें वर्षा होने पर जलग्रस्त ना होने पाए, ऊंचाई पर होना चाहिए। और जो हमारी जो ज़मीन होती है, साइट की जो ज़मीन होती है वह बंजर होनी चाहिए, उपजाऊ ना हो, बंजर होनी चाहिए। और ईंट को ईंट का formation करने के लिए जो हमारे श्रमिक लेबर की आवश्यकता होती है वह उचित दरों पर उपलब्ध होने चाहिए। ये तो हमारे सिलेक्शन ऑफ साइट के कुछ पॉइंट्स हो गए। दूसरा पॉइंट है हमारा preparation of bricks अर्थ। तो इस इसमें हमारा पहला पॉइंट है मिट्टी खोदना। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, साइट का सिलेक्शन करेंगे। जब हमारी साइट सिलेक्ट हो जाएगी तब उस पर दूसरा प्रोसेस आएगा preparation of bricks अर्थ। इसमें पहला पॉइंट है हमारा मिट्टी खोदना। ज़मीन की ऊपरी सतह को दस से बीस सेंटीमीटर खोद कर निकाल दिया जाता है, क्योंकि जो दस से बीस सेंटीमीटर में हमारे छोटे छोटे पेड़ पौधे और घास फूस होते हैं उनकी जो जड़ें होती हैं इतनी दस से बीस सेंटीमीटर गहराई तक होती हैं, तो इन्हें खोद कर निकाल दिया जाता है और जो इनके नीचे की जो साफ मिट्टी होती है उन्हें प्रयोग में लाया जाता है।
और ऋतु प्रभावी बनाना दूसरा पॉइंट है। खोदी हुई मिट्टी को कुछ सप्ताह के लिए खुली हवा व धूप में छोड़ दिया जाता है, जिससे मिट्टी की प्लास्टिसिटी और स्ट्रेंथ में सुधार आता है। और खुली हवा व धूप में छोड़ने पर जो उसमें कीट और जीव जंतु होते हैं, छोटे छोटे जीव होते हैं, वह नष्ट हो जाते हैं और प्लास्टिसिटी और स्ट्रेंथ में भी सुधार आता है। तीसरा पॉइंट है हमारा एडमिक्सचर ऐड करना, सम्मिश्रण। खोदी हुई मिट्टी में किसी घटक की अगर मात्रा कम है तो उस घटक को मिला दिया जाता है, उचित अनुपात में मिला दिया जाता है। जैसे सिलिका हो गया, S I O two, alumina A L two O three और हमारे C A O, calcium oxide, lime और आयरन ऑक्साइड हो गया हमारा। जिनकी मात्रा कम होती है उन्हें उचित अनुपात में मिला दिया जाता है। अब हम क्या करते हैं, kneading करते हैं, इसकी मिट्टी को गूंथते हैं। तो गूंथना हम दो प्रकार से कर सकते हैं, या तो खुद गूंधें या फिर हम पशुओं का भी सहारा लेते हैं गूंथने के लिए। अब मिट्टी में लगभग पच्चीस से तीस प्रतिशत पानी मिलाया जाता है। जितनी मिट्टी होती है मिट्टी के भार का पच्चीस से तीस प्रतिशत पानी मिलाकर इसे अच्छी प्रकार से गूंथा जाता है। kneading हम दो प्रकार से कर सकते हैं, एक होता है नेचुरल नेचुरल तरीके से, एक होता है मैकेनिकल तरीके से। मैकेनिकल तरीक़ों से भी हम गूंथते हैं। तो नेचुरल तरीक़ों से हम पानी मिलाकर पहले हम इसे शॉवल सॉरी फावड़े से, स्पेड स्पेड से गूंथते हैं, फिर पैरों से गूंथते हैं। अगर हम पैरों से ना गूंथना चाहें तो हम पशुओं का सहारा लेते हैं, पशुओं का सहारा लेते हैं और मिट्टी को अच्छे से गूंथते हैं। गूंथने के बाद हम इस मिश्रण को ढाँप देते हैं, कुछ टाइम के लिए, कुछ समय के लिए ढाँप देते हैं, ताकि जो मिट्टी की जो प्लास्टिसिटी है वह बनी रहे, प्लास्टिसिटी बनी रहे। और मैकेनिकल तरीक़ों में हम गूंथने के लिए हम यूज़ करते हैं पग मिल का, पग मिल का यूज़ करते हैं। आइए दिखाते हैं पग मिल। जब हमें अधिक मात्रा में गूंथी हुई मिट्टी की आवश्यकता होती है तब हम मैकेनिकल तरीक़ों का यूज़ करते हैं। इसमें हम इसमें होता है पग मिल, इसमें हम मिट्टी को गूंथते हैं। यहाँ से मिट्टी और पानी ऐड करते हैं, यहाँ से मिट्टी और पानी ऐड करते हैं और यहाँ से हमें गूंथी हुई मृदा प्राप्त होती है। तो यह इस्पात का हो, बना होता है पग मिल इस्पात का बना होता है। और इसका जो ऊपर का व्यास होता है एक दशमलव दो मीटर होता है ये वाला, और जो निचला व्यास होता है यह पॉइंट नाइन मीटर होता है। और इसकी जो ऊंचाई होती है एक दशमलव पाँच से दो मीटर तक रखी जाती है। और इसे साठ सेंटीमीटर ग्राउंड के नीचे धंसा दिया जाता है ताकि इसको भरने में और मिट्टी को निकालने में, गूंथी हुई मिट्टी को निकालने में आसानी हो। और इसमें एक वर्टिकल रॉड होता है जिसमें हमारे हॉरिजॉन्टल ब्लेड लगे होते हैं। और यह जो वर्टिकल रॉड होता है यह एक लॉन्ग आर्म से जुड़ा होता है। इस लॉन्ग आर्म को हम लॉन्ग आर्म को हम या लॉन्ग आर्म को हम पशुओं के द्वारा या फिर मैकेनिकल तरीकों से इसे घुमाते हैं तो यह वर्टिकल रॉड जो होती है घूमने लगती है। इससे जो लगे हुई नाइफ होती है यह भी घूमने लगती है, जिससे हमारी मिट्टी जो होती है अच्छे प्रकार से गूंथ गूंथ जाती है और यहाँ से इसे निकाल दिया जाता है। यह है हमारी पग मिल। और जो इस प्रकार इतने माप की जो हमारी पग मिल होती है, इतने माप की पग मिल में हम एक दिन में पंद्रह हज़ार ईंटों की मिट्टी तैयार कर सकते हैं। गूंथने के बाद तीसरा प्रोसेस है हमारा ईंट की ढलाई करना, मोल्डिंग ऑफ ब्रिक। तो मोल्डिंग ऑफ bricks हम दो प्रकार से कर सकते हैं। पहला है हमारा हैंड मोल्डिंग और दूसरा है हमारा मशीन मोल्डिंग। तो हैंड मोल्डिंग दो प्रकार से होती है, एक होता है ग्राउंड पर बैठकर मोल्ड करना और दूसरा है हमारा टेबल मोल्डिंग, टेबल पर रखकर मोल्ड करना। तो टेबल मोल्डिंग से हमें फर्स्ट क्लास की bricks प्राप्त होती हैं। और मशीन मोल्डिंग भी दो प्रकार की होती है, एक होती है हमारी वेट मोल्डिंग और दूसरी होती है हमारी ड्राई मोल्डिंग। इंडिया में हैंड मोल्डिंग ज़्यादातर यूज़ की जाती है। मशीन मोल्डिंग जो होती है वह अधिक मात्रा में बड़े पैमाने पर ईंट तैयार करने के लिए मशीन मोल्डिंग अपनाई जाती है। ज़्यादातर डेवलप कंट्री ही इसे यूज़ करती हैं। इंडिया में ज़्यादातर हैंड मोल्डिंग यूज़ की जाती है। टेबल ग्राउंड ग्राउंड मोल्डिंग और टेबल मोल्डिंग। टेबल मोल्डिंग से फर्स्ट क्लास की bricks प्राप्त होती हैं। और जैसे जानते हैं आप, जब हैंड और मशीन मोल्डिंग में किसकी स्ट्रेंथ ज़्यादा होगी तो मशीन मोल्डिंग की स्ट्रेंथ ज़्यादा होगी। और वाटर एब्जॉर्प्शन किसका ज़्यादा होगा, वाटर एब्जॉर्प्शन हमारा हैंड मोल्डिंग का ज़्यादा होगा।
और साइज़ ऑफ मोल्ड की बात करते हैं तो साइज़ ऑफ मोल्ड जो होता है यह अधिक होता है साइज़ ऑफ bricks से। जैसे स्टैंडर्ड bricks की जो साइज़ होती है nineteen into nine into nine centimetre होती है और जो मोल्ड की साइज़ होती है हमारी, इतने माप के लिए मोल्ड की साइज़ होती है हमारी twenty into ten into ten centimetre. तो साइज़ ऑफ मोल्ड जो होता है वह प्रत्येक दिशा में एक सेंटीमीटर अधिक रखा जाता है, क्योंकि जब ईंटों को पकाया जाता है नील में तब यह जो ईंट होती हैं यह श्रिंक करती हैं, सिकुड़ती हैं, इसलिए इनके जो माप में कमी आती है, इसलिए मोल्ड की जो साइज़ होती है वह ज़्यादा रखी जाती है। पकाने के बाद हमारी ईंट इतनी आ जाती है इस मोल्ड के लिए। चौथा पॉइंट है हमारा ईंटों को सुखाना। पहले हम क्या करते हैं, पहले ये सिलेक्शन साइट का सिलेक्शन करते हैं, फिर दूसरा हम मिट्टी को तैयार करते हैं, मिट्टी प्रिपेयर करते हैं, फिर तीसरे पॉइंट में हम मोल्डिंग करते हैं मोल्डिंग करते हैं। चौथे पॉइंट में हम अब क्या करेंगे, ईंटों को सुखाएंगे। जो मोल्डिंग से प्राप्त ईंट होती है उन्हें सुखाया सुखाया जाता है। सुखाने के लिए सबसे पहले हम इन्हें शैडो में सुखाएंगे, छाँव में, शैडो में सुखाते हैं पहले, क्योंकि तुरंत धूप लगने पर जो ईंटें होती हैं हमारी उन्हें उनकी सतह पर दरारें आ जाती हैं, इसलिए इन्हें पहले छाँव में सुखाते हैं। तो सुखाने का सुखाना हम दो प्रकार से करते हैं। पहला है हमारा नेचुरल ड्राइंग और दूसरा है हमारा आर्टिफिशियल ड्राइंग। तो जो नेचुरल ड्राइंग होता है यह हमारा इसमें दस से बारह दिन लगते हैं और आर्टिफिशियल ड्राइंग मेथड में दो से तीन दिन लगते हैं। तो नेचुरल ड्राइंग में हम ईंट को पहले मोल्ड मोल्ड करने के बाद ईंटों को हम फ्लैट रखते हैं सुखाने के लिए। दो से तीन दिन ऐसे रखते हैं हम फ्लैट करके। फ्लैट के बाद ईंटों को खड़ा कर दिया जाता है, खड़ा करके सुखाया जाता है। फिर ईंटों को हम इस प्रकार से एक के ऊपर एक करके खड़ा कर देते हैं ताकि हमारा जो स्पेस होता है वह फ्री हो जाता है दूसरी ईंट को रखने के लिए। और इस प्रकार ईंट रखने से ईंट अच्छे प्रकार से सूख भी जाती है। और दूसरा है हमारा आर्टिफिशियल ड्राइंग मेथड। तो इसमें है हमारा हॉट फ्लोर मेथड और दूसरा है हमारा hot tunnel method. Hot floor method ज़्यादातर यूज़ नहीं होता है क्योंकि इसमें जो ईंट को जो सुखाया जाता है वह कम ईंट को सुखाते हैं और इसमें हम हॉट टनल में ज़्यादातर ज़्यादा ईंट सुखा सकते हैं। इसमें हॉट फ्लोर में जो नील से जो चिमनी हो चिमनी होती हैं उनसे जो गैस जो गैस गैसें निकलती हैं उनसे ये जो फ्लोर होता है इनको गर्म किया किया जाता है और फ्लोर के ऊपर ईंटों को रखा जाता है सूखने के लिए। और हॉट टनल मेथड में लंबी चौड़ी खूब टनल होती है और इनमें जो नील की जो चिमनी होती है उनसे जो गैसें होती हैं उनका प्रयोग किया किया जाता है। टनल टनल में इन गैसों को भेजा जाता है और टनल को बंद कर दिया जाता है और इनका जो टेम्परेचर होता है एक सौ बीस डिग्री सेल्सियस रखा जाता है, जिससे ईंटें क्या होती हैं दो से तीन दिन में अच्छी तरह से सूख जाती हैं और ज़्यादा ईंट मतलब अधिक ईंट इसमें हम सुखा सकते हैं, इसलिए हॉट टनल का प्रयोग ज़्यादा किया जाता है। अब ईंटों को सुखाने के बाद अगला प्रोसेस हमारा ईंटों को पकाना। ईंटों को जलाते हैं। बर्न बर्न क्यों करते हैं? ताकि ईंट जो हो हमारी ईंट में स्ट्रेंथ आ जाए। स्ट्रेंथ को बढ़ाने के लिए, स्ट्रेंथ लाने के लिए ईंटों की बर्निंग की जाती है। तो ईंटों को पकाने की क्रिया तीन चरणों में पूरी होती है। आइए देखते हैं चरण कौन कौन से हैं। पहला है हमारा डिहाइड्रेशन, सेकंड है हमारा ऑक्सीडेशन और तीसरा है हमारा विट्रीफिकेशन। तो डिहाइड्रेशन की जो क्रिया होती है वह चार सौ से छह सौ पचास डिग्री सेल्सियस तक होती है और ऑक्सीडेशन की जो क्रिया होती है वह छह सौ पचास से नौ सौ डिग्री सेल्सियस तक होती है और विट्रीफिकेशन की जो क्रिया होती है वह नौ सौ से ग्यारह सौ डिग्री सेल्सियस तक होती है। आइए नोट देखते हैं, इम्पॉर्टेंट है यह। तो डिहाइड्रेशन की जो क्रिया होती है इसमें जो कच्ची ईंट होती है मतलब जो सूखी ईंट होती है इनमें से इनमें से जल को क्या करते हैं, वाष्पीकृत हो जाता है। इनमें से जल वाष्पीकृत हो जाता है क्योंकि जब ईंट को चार सौ से छह सौ पचास डिग्री सेल्सियस तक गर्म करते हैं डिहाइड्रेशन में, तो इनमें से जो कच्ची ईंट होती है इनमें से जो पानी होता है वह वाष्पीकृत हो जाता है, लेकिन कुछ पानी रह जाता है, मतलब पूरा पानी डिहाइड्रेशन में वाष्पीकृत नहीं होता होता है। ईंटों से पूरा पानी नहीं निकलता है डिहाइड्रेशन में, ये आपको याद रखना है। और ऑक्सीडेशन में क्या होता है कि जिसमें जो लौह संबंधी जो कड़े हैं, कण होते हैं, इनका ऑक्सीकरण हो जाता है। और विट्रीफिकेशन में जब ईंट को नौ सौ से ग्यारह सौ डिग्री सेल्सियस तक गर्म करते हैं तो क्या होता है, तो ईंट कठोर हो जाती है और चमकीली सतह प्राप्त होती है। और जो लो क्वालिटी की bricks होती हैं हमारी, उन्हें ग्यारह सौ डिग्री सेल्सियस तक गर्म करते हैं और जो हाई क्वालिटी की bricks होती है उन्हें बारह सौ पचास डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया जाता है। अब बर्निंग कहाँ करते हैं, तो बर्निंग हम दो प्रकार से कर सकते हैं। बर्निंग दो प्रकार से की जाती है, नेचुरल तरीक़ों से की जाती है नेचुरल तरीकों से और आर्टिफिशियल तरीकों से। और आर्टिफिशियल नेचुरल में हम यूज़ करते हैं क्लैंप और इसमें हम यूज़ करते हैं नील, भट्टे का यूज़ करते हैं। आज हम बात करेंगे क्लैंप के बारे में और जो अगली वीडियो हमारी आएगी वह नील से रिलेटेड आएगी। तो आइए बात करते हैं पजावा और क्लैंप। क्लैंप को पजावा भी कहते हैं। अब यह कहाँ यूज़ किया जाता है? जब हमें ईंटों की कम आवश्यकता होती है, कम मात्रा में ईंटों की आवश्यकता होती है, जहाँ एरिया कम होता है, डिमांड कम होती है ईंटों की, और इसमें जो इन, इसकी जो इनिशियल कॉस्ट होती है क्लैंप की वह बहुत कम होती है। और यह एक अस्थायी रचना है, इन्हें कभी भी लगाया जा सकता है और निकाला भी जा सकता है। और जो ईंटों की जो आपूर्ति होती है वह निरंतर नहीं होती है, ईंटों की आपूर्ति निरंतर नहीं होती है, तो इसे क्या कहते हैं? क्लैंप कहते हैं। आइए देखते हैं क्लैंप के बारे में, इसका कंस्ट्रक्शन कैसे कैसे होता है। क्लैंप के लिए आयताकार या समलंबाकार आकार का कच्चा फर्श तैयार किया जाता है। तो यह आपको देखने में कुछ ऐसा लगता है, तो आपको एलिवेशन में यह लगेगा आयताकार, और जब इसका प्लान बनाएंगे आप तब यह आपको लगेगा समलंबाकार। तो क्लैंप के लिए आयताकार या समलंबाकार कच्चा फर्श तैयार किया जाता है, जिसे पंद्रह डिग्री स्लोप दी जाती है। और जो फर्श की माप होती है, फर्श की माप पंद्रह मीटर गुणे दस मीटर रखा जाता है। क्लैंप के ढालू किनारों पर कच्ची ईंटों की लगभग पाँच मीटर ऊंची रोक दीवार खड़ी कर दी जाती है। अभी आपको डायग्राम दिखा देंगे, सब क्लियर हो जाएगा आपका। अब क्लैंप में सबसे नीचे साठ से पचहत्तर सेंटीमीटर मोटी ईंधन, ईंधन के रूप में हम क्या यूज़ करते हैं इसमें क्लैंप में घास फूस लकड़ी, मतलब जो हमारे स्थानीय सामग्री होती है फ्यूल की, उसे ही यूज़ किया जाता है। और नील में हम क्या यूज़ करते हैं? नील में हम यूज़ कर करते हैं पत्थर का कोयला यूज़ करते हैं, जिन्हें मंगाना पड़ता है, अच्छी खासी कॉस्ट आती है उसकी। लेकिन हम क्लैंप में यूज़ करते हैं स्थानीय उपलब्ध फ्यूल जो होते हैं हमारे, इस पर कोई हमारा कॉस्ट नहीं आता है। तो घास फूस लकड़ी आदि की परत बिछा दी जाती है, कितनी? साठ से पचहत्तर सेंटीमीटर मोटी। जो नीचे की जो फ्यूल की जो परत होती है यह मोटी रखी जाती है, अधिक मोटी, ताकि जो इसकी जो ऊष्मा अधिक निकलेगी तो ईंट जो होगी अच्छे प्रकार से पकेगी और जो पूरी ऊष्मा ईंटों के लिए यूज़ हो जाएगी।
और ईंधन की परत के ऊपर चार पांच परतों में ईंट रखी जाती है, कच्ची ईंटें लगा दी जाती हैं। पहले फ्यूल रखते हैं, फिर ईंट के चार पांच लेयर रखते हैं, फिर फ्यूल रखते हैं। और जो नीचे का फ्यूल होता है इसकी जो मोटाई होती है ज़्यादा होती है और आगे बढ़ते जाते हैं ऊपर की ओर तो जो फ्यूल की परत होती है वह कम, मोटाई जो होती है फ्यूल की उसे कम करते जाते हैं। जब क्लैंप एक बटे तीन तक, मतलब जब क्लैंप का एक बटे तीन भाग भर जाता है तो इसे नीचे से आग लगा दी जाती है। जब क्लैंप जब क्लैंप ऊपर तक भर जाता है तो इसे चारों ओर से राखी मिट्टी की मोटी परत से ढांप दिया जाता है। क्यों ढांप दिया जाता है? राखी मिट्टी की मोटी परत से ढांप दिया जाता है क्योंकि ढकने से जो ऊष्मा उत्पन्न होगी वह पूरी ऊष्मा ईंट के पकने में यूज़ हो जाएगी। अगर नहीं ढाकेंगे तो उसकी ऊष्मा क्या हो जाएगी, बाहर निकल कर वायुमंडल में चली जाएगी, जिससे जो ईंट है हमारी वह अच्छे प्रकार से पक नहीं पाएंगी। और क्लैंप पूर्णतः जलने तथा ठंडा होने में कितना दो से चार महीने का समय लेता है। और ठंडा हो जाने पर राखी मिट्टी की जो परत होती है इन्हें हटाकर ईंटों को बाहर निकाल लिया जाता है। और एक सामान्य नोट है, एक सामान्य प्रकार के क्लैंप में एक पारी में पच्चीस हज़ार से एक लाख तक की ईंट पकाई जा सकती है। मतलब एक सामान्य प्रकार के क्लैंप में एक बार में एक बार में पच्चीस हज़ार से एक लाख तक की ईंट पकाई जा सकती है। और पजावे मतलब क्लैंप से लगभग साठ प्रतिशत ईंट ही अच्छी क्वालिटी की प्राप्त होती है। मतलब साठ प्रतिशत ईंट ही जो होती है हमारी अच्छी क्वालिटी की होती है पजावे से जो प्राप्त होती है। पच्चीस हज़ार अगर हमें ईंट प्राप्त होगी तो इसका साठ प्रतिशत हो जाएगा हमारा पंद्रह हज़ार। मतलब केवल हमें पंद्रह हज़ार ईंट ही क्या होगी, अच्छी क्वालिटी की प्राप्त होगी। और एक लाख का साठ प्रतिशत हो जाएगा हमारा साठ हज़ार। साठ एक लाख में केवल हमें साठ हज़ार ईंट ही अच्छी क्वालिटी की प्राप्त होगी। इसलिए इसका जो प्रयोग होता है पजावे का, यह पहले होता था, अब इनका प्रयोग नहीं होता है। अब हम यूज़ करते हैं नील का, भट्ठों का यूज़ किया जाता है, जिसकी बात हम नेक्स्ट लेक्चर में लेकर आएंगे। और जो नील होता है हमारा, इनका प्रयोग पहले होता था, इनमें बहुत समय लगता है, यह लगातार ईंट नहीं दे पाते हैं, इन्हें ठंडा होने में दो से चार महीने का समय लग जाता है।
यह है हमारा क्लैंप। देखिए इसमें जो नीचे वाली लेयर है यह फ्यूल की साठ से पचहत्तर सेंटीमीटर मोटी लेयर है। फिर हम इसमें कच्ची ईंटों को रखते हैं तीन से चार लेयर में, फिर फ्यूल रखते हैं। इस फ्यूल की जो मोटाई होती है वह नीचे वाले फ्यूल से कम रखते हैं। फिर ईंट को रखते हैं, फिर फ्यूल रखते हैं, फिर ईंट को रखते हैं, फिर हम फ्यूल रखते हैं और फ्यूल रखने के बाद ऊपर हम मिट्टी और राखी की परत से इसको ढाँक देते हैं और नीचे से इनको आग दिखा दी जाती है। और इसकी जो स्लोप होती है इसे पंद्रह डिग्री स्लोप दी जाती है और इधर लगभग पाँच मीटर ऊंची दीवार खड़ी की जाती है। इधर भी पाँच मीटर दीवार होती है। इसमें जो नीचे की bricks होती है यह हमारी ओवर बर्न प्राप्त होती है, क्योंकि जो नीचे का जो फ्यूल होता है काफ़ी इसकी थिकनेस ज़्यादा होती है और जब आग दिखाते हैं तो यह बर्न होने लगता है। इससे जो हमारी जो सबसे नीचे वाली ईंट होती है हमारी होती है ओवर बर्न ईंट प्राप्त होती है, ओवर बर्न हो जाती है। और इसमें इसका मेन दोष यह है कि इसमें क्या होता है, इसमें तापमान पर कोई नियंत्रण नहीं होता है, प्रभावी नियंत्रण नहीं होता है आग पर। अगर एक बार आग लग गई तो इस पर नियंत्रण पाना मुश्किल है। और ईंटों की जो आपूर्ति होती है वह लगातार नहीं होती है और इनको बरसात में बंद करना पड़ता है। ये सब दोष हैं इनके, इसलिए इनका प्रयोग अब नहीं किया जाता है। अब हम प्रयोग करते हैं नील भट्ठों का यूज़ करते हैं। एक बार फिर से देख लीजिए step in formation of bricks. पहले हम क्या करते हैं, साइट का सिलेक्शन करते हैं। फिर दूसरा पॉइंट हमारा मिट्टी को तैयार करते हैं, इसके लिए मिट्टी खोदते हैं, फिर उसको ऋतु प्रभावी बनाते हैं, फिर उसमें ऐड एडमिक्सचर ऐड करते हैं, फिर उसे अच्छे प्रकार से गूंदते हैं। गूंदते हम दो प्रकार से हैं, पग मिल से भी गूंद सकते हैं और अपने पैरों से या पशुओं की सहायता से भी गूंद सकते हैं हम। और फिर ईंट की ढलाई होती है। ईंट की ढलाई भी हम दो प्रकार से करते हैं, हैंड मोल्डिंग और machine moulding. Machine moulding development country में यूज़ की जाती है, अपने देशों में हैंड मोल्डिंग यूज़ की जाती है। हैंड मोल्डिंग भी दो प्रकार की होती है, ग्राउंड मोल्डिंग, टेबल मोल्डिंग। तो टेबल मोल्डिंग से हमें फर्स्ट क्लास की bricks प्राप्त होती है। साइज़ ऑफ मोल्ड जो होता है वह अधिक रखना चाहिए, किससे, साइज़ ऑफ bricks से। इतनी साइज़ bricks के लिए इतना हमें साइज़ ऑफ मोल्ड की आवश्यकता होती है। अधिक इसलिए रखते हैं क्योंकि जब ईंट को बर्न किया जाता है तब इनकी ये ईंट जो होती है हमारी श्रिंक करती हैं, इसलिए इन्हें इनकी जो मोल्ड की साइज़ होती है वह अधिक रखी जाती है। और चौथा पॉइंट है हमारा, मोल्डिंग करने के बाद हम करते हैं ईंटों को सुखाते हैं, ड्राइंग ऑफ bricks. तो यह भी हम दो प्रकार से करते हैं, नेचुरल ड्राइंग मेथड और artificial drying method. Artificial drying method अब यूज़ किया जाता है। नेचुरल ड्राइंग मेथड में दस से बारह दिन का समय लगता है। तो इसमें हम दो प्रकार से करते हैं, हॉट फ्लोर और हॉट टनल। तो इसमें हम हमारी जो ईंट होती हैं वह कम होती हैं और इसमें ज़्यादा ईंटों को हम ड्राई कर सकते हैं हॉट टनल मेथड में। इसको हॉट कैसे करते हैं, जो चिमनी होती है हमारी, चिमनी से जो गैसें प्राप्त होती हैं उन गैसों का प्रयोग हम यहाँ करते हैं। इनका जो टेम्परेचर हम एक सौ बीस डिग्री सेल्सियस रखते हैं इनको सुखाने के लिए। और हॉट टनल मेथड से हमारी दो से तीन दिन में ईंटें सूख जाती हैं। फिर हमारा पांचवा है पॉइंट है ईंटों को सुखाना, ईंटों को पकाना, burning of bricks. सुखाने के बाद हम ईंटों को बर्न करते हैं ताकि उनकी जो स्ट्रेंथ है वह अच्छी हो जाए। स्ट्रेंथ को बढ़ाने के लिए ईंटों को हम बर्न करते हैं। तो ईंटों को पकाना भी हमारा तीन चरणों में पूरा होता है, डिहाइड्रेशन, ऑक्सीडेशन और विट्रीफिकेशन। डिहाइड्रेशन में हम ईंटों जो सूखी हुई ईंट होती है उन्हें चार सौ से छह सौ पचास डिग्री सेल्सियस तक गर्म करते हैं, जिससे ईंटों की जो नमी होती है वह जो जल होता है वह वाष्पीकृत हो जाते हैं, परंतु कुछ जल शेष रह जाते हैं। मतलब डिहाइड्रेशन से ईंट में जो जल उपस्थित होते हैं वह पूरी तरीके से वाष्पीकृत नहीं होते हैं। ऑक्सीडेशन में हमारा होता है जो आयरन के जो आयरन होते हैं हमारे लौह संबंधी जो कण होते हैं उन्हें उनका ऑक्सीकरण हो जाता है। और इसमें हम ईंटों को छह सौ पचास से नौ सौ डिग्री सेल्सियस तक गर्म करते हैं तो आयरन संबंधी कणों का ऑक्सीकरण हो जाता है। और विट्रीफिकेशन में हम ईंटों को नौ सौ से ग्यारह सौ डिग्री सेल्सियस तक गर्म करते हैं। इससे क्या होती है, जो ईंट होती है हमारी वह कठोर हो जाती है और चमकीली सतह प्राप्त होती है। वो ईंट हमारी कठोर हो जाती है और उसकी जो सतह होती है वह चमकीली प्राप्त होती है। नोट में देख लीजिए, जो हमारी लो क्वालिटी की bricks होती है उन्हें हम ग्यारह सौ डिग्री सेल्सियस तक गर्म करते हैं और जो हाई क्वालिटी की bricks होती है उन्हें बारह सौ पचास डिग्री सेल्सियस तक गर्म करते हैं। और बर्निंग कहाँ करते हैं हम, बर्निंग दो प्र, दो प्रकार से करते हैं। एक करते हैं क्लैंप में और दूसरा करते हैं नील में। आज हम बात करेंगे क्लैंप में। तो क्लैंप के लिए हम यह पजावा यूज़ करते हैं। क्लैंप या पजावा इस प्रकार का होता है और इसमें जो फ्यूल यूज़ किए जाते हैं वह स्थानीय उपलब्ध मटेरियल जैसे घास फूस यूज़ किए जाते हैं। और जो नीचे की जो परत होती है फ्यूल की, इसे काफ़ी मोटी रखते हैं। फिर ऊपर की ओर जैसे फ्यूल की परत बढ़ती जाती है, इसकी जो थिकनेस होती है फ्यूल की कम करते जाते हैं। इन्हें स्लोप दिया जाता है पंद्रह डिग्री का। यहाँ ईंटों की चिनाई की चिनाई की जाती है। यह आयताकार होता है, एलिवेशन में आयताकार दिखता है और प्लान में हमारा समलंबाकार इस तरीके से दिखता है, समलंबाकार दिखता है। और इनके जो मेन दोष हैं, इनके जो ताप ताप पर आग पर कोई नियंत्रण नहीं होता है, इसलिए जो हमारी नीचे की जो bricks होती है सबसे यह ओवरबर्न प्राप्त होती है, इसलिए इनका यूज़ हम नहीं करते हैं। इससे केवल साठ प्रतिशत ईंट ही अच्छी क्वालिटी की प्राप्त होती है।